यहां पूरपक्षे कह रहा था कि बहुए जो तात्विकत्व का लक्षण हमारे मत पर अर्थिक क्रिया समर्तत्वम वस्तुत्वम यह जो है तत्व संग्रह उनका गरंध है उसके अदर उनका मानना है अर्तस्य ताहा पाकादे है क्रियाम निश्कति ही तस्यास्तिति आविलंबर्म अविसम वाद व्यवस्ता वा इती तो इसी को तात्तिक मानता हूँ और बेद वेवस्ता पक हो और अवेवस्ता पक होता है और बेद में अर्थिक्रिया समर्थ तो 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 तिखाए जा रहा है इना अवेद में अर्थिक्रिया समर्थ तो नहीं है इसलिए अवेद में जो अवेवस्ता के संपान करना वो मिध्या मानना पड़ेगा वन्नी के अन कहा था उसके में से जवाब इता है तरह एंधा फॉस्ता है स्वा समान सत्था को भेद कारिय तुएन नहीं है इसे मित्यात कारय अक्षम हो गया और थे कर्या कारत नहीं से मित्या है अजय तो नहीं गह सकते इत्ता या कारित प्रवेक्त मिध्यात्वसिया आपाई तुम अशक्यत्वाद उपाद्य वेदास्यवत तरतंत्रत्वाद कि उपादी का रेद को यमहा तंत्रव परदांत अमानते वेवस्ता के परदी उपादी भेदी मुख्य कारणे पुर्दान, कि उपादी कल्पित आँश जीवाना वा अनुसंधानम आपाथेते अशिनो ब्रह्मनो वा इतना है हमापसे पूछना चाहेंगे भाई ये जो आपने कहा उपादी के द्वारा चिन में अनुसंधानम कल्पिते, किसमें कल्पिते जीव में के ब्रह्मु में नाध्य हस्तावच्चने न पादावच्चन दुखादी अननसंधानात अते हैं हस्तावच्चने न पादावच्चन दुखादी अननसंधानात हस्तावच्चन चेतनी के दुवारा पादावच्चन चेतनी में दुखानवा हो रहा है उसका अनुसंदान तो होता नहीं, इसे अंश में तो नहीं हो सकता, पुरपक्षिका है द्वाइती, नचे नवयम भोगायतराना सांकर्यम आपादयामा, ये नपादय में वेदना शरसी में सुकमिती नस्यात, किन्तु अनुसंदार मात्रप, हमने जो है भोगायतराम का सांक सांकर्यम आपादयामा, आपादयाम नहीं कर रहा हूं, जिसके कान्सा को, कि पैर में जो वेदना है, सिर में सुक है, ऐसा ज्यान नहीं होगा, ऐसा आप नहीं बोल सकते हैं, किन्तो मानुसंदान मात्रुल ववस्ता दे रहे हैं, तच्च, अंशानम अप्यस्त्यव, और अ कर से हात, झाथ ऐत्र के शरीर में, जो कंतक कादे लग गया, उसे दूर करने, हटाने के लिए, मैटर के जैसे प्रवर्ति नहीं होती है, जब तक निवेदन नहीं करेगा, तब तक उसी प्रगार से, पाद इतल में लगाू कंतग को दूर करने के लिए, हात प्रवर्त नही कि योगा इति नच वाच्य शित्धांति के अथाँ यह सोंति हो। उसी प्रकार से दुख अदि का जो है आनुसंधान है वा मैत्र बे उत्पन नहीं होता। हस्ते दुख का प्रयोज को सामगरी विरहावत, इस हस्त में दुख का प्रयोज को सामगरी नहीं है, उसे रो महित्र में भी अनुसंदान प्रयोज को उपादी अइक्या बावात, महित्र में चेत्री जो उपादी का साथ अइक्यता नहीं है, अनुसंदान को प्रयोज क्या ह पहरा है, अंतकक्रण का अभेध होना चाहिए, और मैत्र चैत्र का अन्तक्रण का अभेध, नहोंए कि कारन से है, चैत्रस्त दूग.. का अनुब सुना, मैत्र को नंहीं हो वेगा, पहाचा.. इसे निश्करशे निकला, सामगरी का अभाव, मुक्य कारण है.. बंशे अरो नहीं किपरती हात और पैर का एक साथ गोड़का. सा कशात नहीं करने सामगरी कअभाव. और दूसरा क्या है? मुक्या चामगर्य हमरे कोणे कहीं आनमान करते हैं、 अनुसंधान करते हैं, वसकर पुर्जय कोणे? अंतक्रन याद ज्ञान रुपादी का अवेद, यह मुख्य कारण बनता है, तजाचा हस्तावच्चे देना अनुसंदान मस्तियव इती न तत्र व्यापर भावापति ही, इसलिए हस्तावच्चे देना अनुसंदान रहता ही है, इसलिए व्यापर क्या भावक्यापति व्या अबोगतर तुएन, भोग अप्रसंगात, भोग की प्रसक्ति नहीं रहा जाएगी आपती है, दुखाद ज्यानमातर से च्छा सरवग्य, तसमिश्टत वाद, और दुखाद ज्यानमातर की बात करते हो, वो तो सबका प्रकाशक है, सगल ज्यान भी वहीं है, सरवग्य परहमे फिर तो ब्रह्म में भुगतर ज्वापत्या जाएगी, कहते हैं इसके जवाब मैंने कई बार दे चुका हूँ, भीम प्रत्विम भबत व्यवस्तव पत्य है, प्रत्विम में जित्रावी, वोन दोश्ट दिखाए दे रहा है, उसके ब्रह्म के साथ अबेदोने के बावज इन चैतनी में हो रहा है, इसे उसको लेकर अशुद ब्रह्म में आप पादन नहीं कर सकते हैं, न चैता बता, हिंदी में तोड़ अशुद है, प्रति बिम भबत होना चाहिए, कि बिम और प्रति बिम का अभेद होने पर भी, प्रति बिम भबत कंपना जर्मन का आरोप, ब लुंद ही बिम और भोगतिति प्रति बिम कि अभाती बिम इन्हाद कर दो से शुद्ध में आपश ड़िजते कर से शुद्ध में नहीं, भीद्याद्तग बंद सेुर्द का त्पेन, आपजी आपश जो बंद है वो तो शुद्ध में रेगा, यह शुद्ध थेखान थो रहा जाएं और शुद्ध बया कि दो नहीं है, वो तो राया है अधिद्या का आशरे भी ब्रह्म्में, अविद्या कविशे भी ब्रह्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म् अवस्तात्र अनुस्यूत अविद्यावचिन द्वाराशुत है अनुसंधात्रत्वस्य इस्टत्वात। और परंप्रय अशुत प्रहमें लेना चाओ तो हमें कोई आपत्ती नहीं है। क्योंकि आविचिन में ही अनुसंधात्रत्व है, उसको उसका वी कार्ण भूता, अवस्तात्रेम अनुस्यूत, जो विद्या, उस्य अवचिन के द्वारा आवश्द में ले जाना चाहते हो, अनुसंधात्रत्व हो, तो हमें कोई आपतिने परंप्रया कुछ भी आवे, कोई करवाने, किंच ही ताएन एक और बात, यथा, स्वग करन पुटपरिचिन नादो पुलंभे, भागांतर वर्तिन नाद अनुपलंभा, तथा, सुकृत्युक्रादी उपलंभा, अनुपलंभाउ, प्रत्यम बाद के बाद, वावच्चेद बाद में पोँचते, जैसे, शब्दों का उबलब्धिन ही ओती है, अते अवच्चेद बाद के हसा습 से भी, अन्तगरन अवच्चेदण जो चेतन है, उचमें जो भासित होता है, तत्द बिन जो अन्तगरन से अवच्चेद नहीं है, ऐसा शुद्र में उसका भाण नहीं होना उचिती है, निचात्य एक आत्त वादे सर्वदेहानाम स्वियत्वेन तत दियत्वनियम अभावेन वेवस्तानपतिरतन जिवाच्यमुणौ पूरु प्रक्षिकाताया ये जो वह सता अवस्ताक है अवच्य द्वाद अने कात्त वाद में नियुख ठीक बहनता है एक जिवात्वाद में तो बनेगा नहीं। ततत देशावचन अलग कहां से करोगे। वो एक की चीव है। वो एक कर रहा है। आत्त भेदे। करन पुटा नाम ततत दियत्त नियामक वत। वहाँ पर रहा है। यह चैत्रिकाय, मैत्रिकाय से वस्ता तो आप दे सकोगे। लेक जिवात्मा है। ततत यत्त नियामा अभावेन अवस्ता व्यस्ता की फुपत्ति नहीं होगी। ऐसा बत कहोू। इतिनवाच्यम CHAVA vert यिववच्छित ज्यानाधी बेदेन मह व्युपत्त है। जैसे आपका मत्रें आत्त-भेद्वोश्ता पकोता है 90 वास्त्त वेद का फिर प אם यसा हमारे हैं किया है हमारे मत मैं क rhats and नग्षी के नुअ टेश्ड़ के उपादिया है इनके माध्यम सो जाए का। भडिचीत है जय कि उसका अने हिंता है अंने ह्षी आरे है उस लोग इतेते हो जए लेड aleg आरे whole । कैरी है। कोई उती नहीं है उसी प्रकर यहां भी पाड़ू निया ठीके सुमान वै जो एक जिवात्मा है भ्रह्मा और जिसको प्रजयापती को और फिर्क पड़ो को एक जिवात्मवाद में सो सर्वग है। हाँ योगी को भी अनुसंदान रहता ही है यह था योगी को यहां पर इसे हम तो यहां के दिश्टान्ज मना रहे हैं सरवके के लिए ना योगी को सब को अनुसंदान है उसे मालूम में मैं किस में क्या कर रहा हूं किस के दूर क्या कर रहा हूं कर नहीं कर रहा हूं जिसको च लेकिन सम्मंध नहीं होता है। जयसे हाभयी जीवन्म्रेट को प्रीखे है। जीवन्मुक्त को दिखिस को होता है। दुखी होता है।। उसके मिठ्या दर्शन हो, तृष्यमात्र हो, क्यों नहीं होगी, प्रतित को कौन रोग देगा, इन में वैसको बादा सामराद करने प्रतिकाते, बाद कुरू को गरहन कर रहा है, पचासा बार जिस्टान दिया है, एक सिनमे एक्टर है, वो कह रहे है, वो जानता है वो तो अ नहीं हो, ऑर हॽो क्यों है, प्रतिकें विशर करने ठावशन करना प्रतिका है, वो इस को समयदा बहले करना करना हो गासाये, वो काने में हिस्टान को बलो, है विवखक प्रतिकें हो जाने एक भी होल्तिक Music interrupt वेस्वड़ी हो रहे हैंगा अम्मे अंतर के असरवग्य में वेर। इस वन्तिन एक जिवाद में सबात बनता ही नहीं है। तव आत्व बेदेन अवच्चेत को ज्यानादी बेदेन ममा व्यवस्तों पत्ते किंच व्यवस्तया बेदम वदन प्रष्टव्यां। इत्रहिन उन से मैं पूछूंगा आत्व बेद के आदर पर व्यवस्ता को देने वाले उन द्वहित वादियों से पूछना चाहेंगे। उन से पूछना चाहेंगे। व्यवस्ता के चक्कर में अब आत्वेद मान रहे हो। व्यवस्ता नहीं हो पा रही है। व्यवस्ता संपादम करने लिए मुझे आत्वेद बनना होगा, क्या है भला व्यवस्ता, किसका धर्म है यह व्यवस्ता, पूछ रहने, नतावत धर्म बेद है, धर्म बेद कोई व्यवस्ता नहीं का सकते आप, धर्म बेद कोई व्यवस्ता करके आप नहीं बोल सकते, घटत अग्त व अपतत्व मठत व धरुद रवच्व आदेघृ इह विवस्तहौ घर पण्स अव्ड़व्च्राकाwhen प्रदी डर्वच्छराः एयोना होता हुं एकस्मिन एव सुख़दुक परस्पर विरोधी धरम का दर्शने न वे विचारात धरम बेच विवस्ता बेद नहीं कह सकते आप भिनाशर धरम होक्तो एदी भिनाशर एक धरम है कहोगे फिर तो अन्योन्याशर दोश होगा क्यों कारण क्या है कारण है कि धर्म पेद की विवस्ता मानने के लिए आप भिन धर्मियों को मानना पड़ेगा अब भिन धर्मी की विवस्ता के लिए भिन धर्मों को मानना पड़ेगा धर्मा अदिन धर्मी वेद अधर्म अदिन धर्म वेद अनुना शरू हो जाएगा या पत्ति है, अधेवा, धर्मी में बेद होने से धर्म बेद होने से धर्म के बेद होने से धर्मी में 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 बेद होने से प्रतान करना है तो अन्योन अशुर्दोश आ जाएगा, और दे विरुद धर्म हो क्या होगा बताओ मेरे को यह दोनों धर्म परस्पर विरुद्ध हैं इस गार्थ क्या तीन अर्थ हो सकता है मुक्की रुपेन दो लेंगे यह दिवी तीन होता है यह दो ही ले रहे हैं सह अनवस्तान यह पाज्टिपाद अखभाओ विरुद्ध का मतलब क्या गटत तो जाहे वा पठत तो नहीं रहे सकता पठत तो जाहे वा गटत तो नहीं रहे सकते से दोनों परस्पर विरुद्ध धर्म यह कहना चाहते हो एक साथ एक में दोनों नहीं रहे सकते सामनाद के इंडरुपेना सार अवस्तान को विरुद्ध क उस्त्रगाय विरोधी शीते, शीत्रगाय विरोधी वुष्णे, क्यों जी? क्योंकि एक दूसरे के बाति बातक है, ठंड आगे मैं गर्मी गर्मी आगे मैं ठंड चला गया, इस तरसे दोई प्रकार का विरोध मुख्य रूपड़े लिया जाता है, उनमें से कौन से विरोध का मानोगे? विर्द्ध विर्ध दर्म कतवतो विर्धत प्रस्ण रूपत्वे असिद्धे है सा अन्वस्थ रूपा है तो आप दोगये, तो असिद्धी दोश आगी पक्ष मुता एक जीव में सा अवस्थीते सारे विरोधी दर्म एक जिवात को लेकर तो उठाई हो ना बात और सबस्कुलյा पर्श्परि निए इसे सानःवस्थी को वहां पर थे पृत्ती पर इसे सानःवस्थी कहा सबमें एक ही मैं वस्थी दूसरे है refers यह नहीं तो एक इंब आउस्थी तो मनन नहीं पड़ेगा त्योंको जो साना वस्तान पर पक्ष लोगे, उसे सिद्धान को लेके चलोगे, तो असी दिदोश आ जाएगी, और बादी बाद को भावरुपत पे तसे एक आशर तिरो पत्या, भेद असाद कत्वाद, और बादी बादक भाव से घ्रन करोगे, तो यह एक आशर में रहकर के भी सादक भाव परस पर हो सकता है, उसके लिए बिन आशर मानने के कोई जूरत है, उसे भेद का सादक नहीं हो सकता, जैसे एक ही पानी है, उसी में आप उबाव दोगे तो गरम, कुछ दिर के बाद वही ठंडा, एक ही आशर में परकुरत दर्म आ रहे हैं कि नहीं है, और एक तो भेद का सादक भाव हुआ, सवा अशरेगी तरह में भेद उत्पन नहीं कर सकता, नहीं पर दे ο जल जल त दन जली है, धरम में कोई भेद नहीं हो सकता, अधि विरत धर्म कहणत तो भी इसके धर्म वेद के द्वारा धर्मी वेद के सिद्धी नहीं हो सकती ना भी अनसंदान अनसंदान है ऐसा करो पेर विरुद का मतलब है अनसंदान और अनसंदान करको लूँगा अनसंदान होना और अननसंदान ये परस्वर वुरुद है ऐसी विरुद्ध घर्म एक मेंनी हो सकते, उछलग अलग में हो नहीं पड़ेगा, तो दर्म ही बेशित हो जाएगा। यह आपने यह माना है, अन्तकन का भेद होने पर अनुसंदान होता है, अनुसंदान और अनुसंदान करत धर्म, विरुद्धी धर्मों के कारण से ही, हम धर्मी में बेशिद कर देंगे, तक सिद्धान के देशा नहीं का सकते हैं, तो यह रुकते न प्रकारण उपादी बेदे न उपपते हैं, वो तो हमने पहले बता दिया, भई, उपादी बेशिद वेवस्ता बन सकती है, उसके लिए धर्मी बेद मनने के कोई जुरुत नहीं है, आत्य बेद असाद का त्पस सिद्धार देगा, जीवों का परस्वरवेद, कुछ जीव क्या है, बंदन में है, कुछ जीव मुक्त हो गए हैं, यह ऐसा मान लेते हैं, अनेक जीववाद में, यह बंद मुक्ष की वस्ता के कार्ण से स्वाबय का अत्तविद मनना पड़ेगा, कदे भी नहीं हो सकता, त उपाधियों के उपगम और अपगम से यह बंद और मुक्ष वस्ता बन सकते हैं, उसके लिए धर्मी में बेद मानने की जुरत नहीं है, निच्छ उपाधियर पी उपहितनिष्टत पेना आत्मा शर्यादी दोशा, जीवों कहेगा, उपाधी भी उपहितनिष्टत पेना आत्मा स्र रड़ी दोशा जाएंगे, उपाधियर अविषेशनत्वेन, व्यक्तियंदर अनपयक्षत्वेन, अटमा स्र दी चतुरु नाम अनवका शाथ, जीवों कहेगे, यह दिए उपाधी, उन्तक्रणादी उपाधी, उपहित उपहित की कि एप्रस्ण उठा करगे, यह उत्य प्रक्षार इनगर सरे हो क्या 쉬ं जह के अगेखे step 5 मानन gracious थिज शन पैद we it the future चेइट भॉपहियत rebellion मानने पर आत्म शर्थोष पाई बनेगा तो कि अनियोपः इसका उपादे बनेगा तो Curtis इसका उपादिस्टे prelth, उसके उपादिस्टे ऐपलो जाएगा नहीं सести पुपधी पुलब सकाथ डोष ? ने दोष आए जाएगा ? । उपादिर अविश्वन एक अविश्वन मान्ते जाओ, इसे खोंदा पुरपकुषिगा काने पर Dad कि अपाधि हो उपहित में रहे है यह कोई जुरू नहीं है कि आत्मसरदुस्त तुम दे दो गई यान मेरे अक्रिस में आगे भी कहने की जुरूत नहीं है आवी दिमान का प्रतीती का नामी तो उपादी है को जुरूनी ना क्योंगे विशेशन में क्या होता है विशेशन के लक्षन में वर्तमान त्विसती इतर विया वर्त कत्तम होता है वर्तमान होना जुरूरी होता है और उपलक्षन और उपादी में क्या है वर्तमान होना कोई जुरूरी नहीं है इतर विया वर्तक होता कार्यान वही है तो उपादी है इतर विया वर्तक होता कार्यान वही है तो उपलक्षन होता है वर्त्मानों नहीं जुरूनी होता। उस विन वर्त्मानों नहीं जुरू लिए विशेशन के लिए इसलिए, इनका काना है, हम विशेशन तो नहीं मान रही हो अपादी को। कोई भी दोश आप हम पर नहीं दे सकते हो आत्माश्रे, अन्योन्याश्रे, चक्रक और अनवस्ता, यह चार होता है, उपादी से उपलेक्षित पत्यारत की उपादी मानने पर उक्तुचारों दोश दूर हो जाता है, कि उपादी चेतन तत्य पर उपहित बनाती है, यह उपादी की विशिषता है, यह उपादी की विशिषता है, कार्यानन वही है, कार से जोड़ेगा है नहीं वो, इसलिए काते हैं कि उपादी चेतन तत्त को बले उपाहित कर दे रहा है, लेकिन वह स्वेम अपने को उस उपाहित का विशेशन न बना कर, केवल परिच्चाइक बना रहा है, अदेवा तार्श परिच्चाइक को लेक करके आप आत्मा श्रोज नहीं दे सकते हैं, वेकतंतर का अपने प्रिच्चा ओ जाये, तब ये सब दोश आता है, उमें वेकतंतर का प्रिच्चाइक हो गया, और वा उपादी उपाहित में है नहीं, स्वाक कहते व्यावर्थन करेगा मिध्याबुत स्वास को ही उपहित से व्यावर्थन कर देगा क्यों यहाँ अबर उपादी और चेतन के लोग कोई तीसरा पदार था ही ने उपादी से उपहित हो गया चेतन उपादी और उपहित के अलाव कोई तीसरा है क्या इसलिए आपको कहाना पड़ेगा वहाँ उपादी अपने को चैतन से व्यावर्तन भी कर दिया और चैतन का परिचाक हो गया यह इतर व्यावर्त सत्त परिचाक अगत हो स्वकत मिध्यात प्रबोध हो गया उपादी गत मिध्यात्यों के निश्चय हो जाना ही उस चैतन से उपादी के इतर व्यावर्तन हो जाना और यह निश्चय होने के कारण से उपादी उस उपहित में विशेशनादी नहीं बन पाया नहीं तो विश्चयन हो जाता हूँ इसे दांतीज बता रहा है ये तेन शुद्धर रिष्टत्व है कि में कई कुपाद्य अपगम हो ये मुक्ती उत्र सर्वे उत्र सर्वे सरो पाद्य अपगमा हा पूरपक्षी पूछता है भई ठीक है ये शुद्ध में मान बिलिया ज़े इस प्रकार से एक जिवाद मान लो और शुद्ध एक है वे एक में अद्रिती वुसी वो सब बजमान लिया आपने इन बताओ एक एक उपगम होने से मुक्ती होगा या सकल उपगम होने से मुक्ती होगा पहला पक्स तो हो नहीं सकता नाज जिहा सदा मुक्ती हो जाएगी कहें बंद की वोस्ताई नहीं बन पाएगा नांतिहा अदुना बंद एवा नकस्या पिमुक्ती जिहा पाता पहर देगा आज की जमाने में अब तक भी किसी मुक्ती नहीं हुई क्यों पादे दिख रहें जब तक उपादियों का पगम ना हो सगल उपादियों का पगम ना हो तब तक मुक्ती नहीं होगी उसे जीव का और सगल उपादियों का पगम तो आस तक हुआ है नहीं क्या पिमुक्ती दिखाई दे रहें वेवारा में हो रहा है और आगे भी कब होगा पता है नहीं? इसे किसी मुक्ती नहीं होगी तरसे दान दिगए दैसा नहीं है. इत्यपी एते निरस्ता, कि एन उपादया यस चेतन से पुरिछनत्तम, तस्मिन चेतनी तद उपादया पकम सीव मुक्तित्वे, नाना जिवादे, पुरोग्त दोश अनवकाशात। इसको वे दोजन्क से जवाब जेते हैं, नाना जिवाद के अनसार चलो तो कोई दोशी नहीं है, कि जिस अंतकरण आवचिन चेतनों करगे, जिस चेतनी में आपने पंद को देखा, उस अंतकरण रुपाद को हटने से, तद वचिन उस चेतनी में मुक्तित्वारव क्यों नह है सकता, और एक जिवाद में कहते हो, आस्ति किसी मुक्ति नहीं हुई है, वहमें इस्ट्री है, सरोपाद या पगम स्यों मुक्तित्या, एक जिवाद में सरोपादी का पगम होने से, मुक्ति होने के कान से, इदानी मुक्त भावसिय इस्ट्रत्वारव, इस मुक्ति का भा ब्रह्माना साथ प्रलियंते क्या है न एक श्लोग में आता है ब्रह्मा जी के साथ ब्रह्मा जी के साथ को ही एक जीव है उसके हम सब कलपना है इसे वो जिस दिन मुक्ति को प्राफ करेगा उनने उसका आस्तर महा प्रलय जब होएगा तब जाकर हम सब की मुक्ति हो जाएगा उसके आयू पूरी हो गई वो मुक्त हो जाएगा उसके परिकल्प हम सब की मुक्ति हो गई उसी प्रकार जिस समय हम स्वप्र से जग जाते हैं हमारे गरप परिकल पर स्वप्र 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 जग जाते हैं मुक्त हो गई नहीं हो कहा रहे अब हम जगते ही हम जैसे जग जाते हैं स्वप्र में जितने को भी हमने बना लिये थे वो सब कहा गए आपको कहना पड़ेगा उन सब की मुक्ती हो गई उसी प्रकार है सारा जगत ब्रह्मान को एक जीवाद में उस रिष्टी करता है इश्वर को ब्रह्मा को जो भी है उसके स्वप्रवद है ये अज़े उसकी जब आयू खतम होती है उसकी सुप्र रुपए जगत तो समाप्त हो जाता है साथ साथ हम उसके साथ हम सब मुक्त हो जाएगे इस समय कोई मुक्त ही नहीं कहते हो तो इस्ट ही है इसे दान्ति इस्टत्वा नन उपादे कथम बेद कथम पूरपक्षी पूचता है लेकिन यह उपादी बेद फिर कैसे बन पाएगा तदा ही उपादी किम एक देशे न संब देढ़े है क्रस्री नवा यह पूचने को मेरा विप्राई है पूरपक्षी कहता है यह उपादी उस ब्रह्म का एक देशे संब दित होकर उपादी बन के उपहित कर देता है या पूर्ण ब्रह्म को सम्मत्धों करके पूरे ब्रह्म को कैसे उपहित करता हूँ आदे तौनमते स्वाभाविक अभावेन अउपादी कत्वम वाच्चम फिर तो आपके मत में उस ब्रह्म स्वाभाव का उन्ष्ट थैनी एक आठ सम्थख का इसे होगा इसफफश्छी उपधी कि मानने पड़ेगी यह उपधी को उस बरह्म कर देश के सम्थ कर नकिले उस एक देश में को अरुपधी बनने पड़ेगी और वो पाइदी स्वागत एक देश के सम्थख लोगा कवय का तल्पतियन rise को नहीं, देश्टों नहीं रईडमें है। अजह उचेत नहीं बन्ता। तथ आचे आझामपना, चाहते है, जाएक इसकते हो जाएगी। न की कई उसादेनी कई उचे मंझा अनवस्ता हो पूर्वादी में, कृस्ट नस्या एक उपादी कृस्तत्वाद, संपूर्ण ब्रह्म को एक उपादी ने गरस्त कर रखा है, तो अन्य उपादियों को प्रश्टीनी उठता, तो ऐसे तुमें भेज के सिदोगा, गगनादयों में भी स्वाभावी कानश भावे, घटादी उ उपादी का समवनदर, एक देश में होता है, यह सर्वत्र होता है, एक देशे ना, एक देश मने हो सकता, क्यों? अनवस्ता स्याद, सर्व गस्चे तद भी ना, क्यों? नभेद गस्याद, फिर तो भेद कर नहीं रहे जागो उपादी, इदिचे नो, सिद्धान देशा मत कहो, सर्व विकल्प आसहत्वे न, मित्या भूत सी उपादे, मित्या भेद प्रवजगत पस्याद, प्रागे उपाद नहाद, कदे देखो, सर्व विकल्प आसहत्वे न, जहां सत्य उपादे का सम्मंद स्थापित करना होता है, वावश समग्र, और एक देशादी विकल्प की कल्प राफ कर सकते हो, लेकिन यहाँ उपादे खुद मित्या है कर दोस्मंद स्थापित करना है, हमारे इसारह उपादे मित्या है, जाविध्या कोज भी कोई, नाम कुछ ही हो बोलो, इसलिए करते हैं, सर्व विकल्प आसहर उपा, मित्या भूत स्याइवा, एव उपादे, मित्या भेद प्रुचकत्तो, उबेचा पईदगरो भी, मित् बेदे विवस्ता परती और बेदे जिस क्रेकार से तुम्हारे लिहमं काते हैं तुम्हार है अनिनताता मांते हो कि सारी में उप्याइप यह पोचूंगा चौन टुम्हारे सारी आत्मा है का है एक एक जो है वह रिचंग ने कि परिचंग अ यह समदी Yeah सरुदेसमंध शिष्षवर के जाथ, यह सुआ तुमारे पर भी आएगा, और तुम व्हेवस्ता नित्यी पहागा, कि तुमारे मत्व जगत सत्य है, भेस्त्य है, तुमारे लिए हेडे के हैसब, तुमारे लिए सुप बना रहेगा, व्हेवस्ता देना, क्यों तुम सत्य बेद मान रहे हो सत्य उपादिया मान रहे हो हमारे मिध्या उपादिये मिध्या बेदे इसले को यापत्ती नहीं हमारे यह गरें कि यह था चाहत्पनान सरुगता नाम बेदे विवस्ता अनुपपत्ती इसे तुमारे मत में सरवगतिते आत्मा हैं सारी की सारी उनमें भेद के वस्ता अनुपन हो जाती है तथा प्रफण चितन चब भाषकरत भी इस बात लों हमारे भाषका शंगराचार जी ने अनेकों जगह ये बात कहे दिया है परहिभाष्य में जगह-जगह पर विचार करके उप्रिशदों में ब्रह्म सुत्र में गीता में समझा चुके हैं ये आत्मा को व्यापक भी मानोगे और उसका भेद ही मानोगे ये पर्श्प्रवर्द बात है ये नहीं हो सकता तो व्यापक होगा वाभिन होगा पर भेद नहीं हो सकता पर स्परवर्द होने करनाते एक में दोनों बाते नहीं बन सकती है यह पात तथा प्रपंचितम भाशकृत में आचारशंकर के द्वारा इस प्रकार साथ बेश्चिद्य में अब जीव भेद के अनुकुल तरकों का भी खंडन हो गया और अब रागया भेध पंचक में जीव का ब्रपंच को फ्र्थब फ्रिये तो कि बेदमानते हो लो फिसेश वेद खंडन कर दिया फिर जीव इश्वर भेद के खंडन किये और जीवक परशवर भेद भी खंडन हो चुका आप जीव जगत और इश्वर जगत के खंडन करने आरम करते हैं एवं जड़ेश भेदे, जड़ जीव भेदे चा जड़ जीव भेदे चा तात्तिक प्रमाण नास्ति, इन भेदों के तात्तिक खोने में कोई भी प्रमाण नहीं है, क्यों नहीं है जी? अगया मैं तो अनुमान प्रसुत करूंगा, तो कदे नहीं हो सकता